हेलो दोस्तों, welcome back to my channel P K L category. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आने वाले एग्ज़ाम की बेटर तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। तो देखिए फ्रेंड, AIIMS के द्वारा अभी सत्रह नवंबर को करियर रिक्वायरमेंट का जो नोटिफिकेशन है रिलीज़ किया गया था। यदि इसके ऑनलाइन फॉर्म की मैं बात करूँ तो सत्रह नवंबर से आपके ऑनलाइन फॉर्म का जो प्रोसेस है वो शुरू हो चुका था, जिसकी लास्ट डेट AIIMS के द्वारा एक दिसंबर रखी गई थी। तो तरह तरह की वैकेंसी AIIMS के द्वारा निकाली गई थी। यदि आपने किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है और आपको इंतज़ार है इसके एडमिट कार्ड का, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। हाँ फ्रेंड, आज हम बात करेंगे एडमिट कार्ड के बारे में कि जो आपका एडमिट कार्ड का जो लिंक है वो कब तक एक्टिव होने जा रहा है। तो देखिए फ्रेंड, यदि मैं बात करूँ इसके एडमिट कार्ड के बारे में, तो एडमिट कार्ड का जो लिंक है आपका वो 12 दिसंबर को एक्टिव होना था, जो कि अभी तक एक्टिव नहीं हुआ है। क्या इसका कारण है और कब तक ये एक्टिवेट होगा, तो इस सभी पर हम आज चर्चा करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरी देखिएगा। और मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि इसी तरह की बिग अपडेट पाने के लिए, इसी तरह की न्यू अपडेट पाने के लिए आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली कोई भी न्यू अपडेट, कोई भी बिग अपडेट आपसे मिस ना हो और आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो देखिए फ्रेंड, 12 दिसंबर को आपका जो लिंक है एडमिट कार्ड का वो एक्टिव होना था, जो कि अभी तक नहीं हुआ है। लेकिन AIIMS के द्वारा 12 दिसंबर को एक्सरसाइजिंग चॉइस का जो लिंक है देर रात वो एक्टिवेट कर दिया गया और आपको बताया गया नोटिफिकेशन के द्वारा कि आप जो है एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस जब फिल कर दोगे, उसे कंप्लीट कर दोगे, सबमिट कर दोगे, तब जाके आपका एडमिट कार्ड जो है वो निकलेगा। तो कब आपका एडमिट कार्ड आएगा, और यदि आपने एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस नहीं फिल की है तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अभी जो है एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस जो है फिल कर दीजिए, क्योंकि यदि आप एक्सरसाइज चॉइसिंग चॉइस प्रेफरेंस यदि आप फिल नहीं करते हो तो आपका जो एडमिट कार्ड का जो लिंक है वो एक्टिवेट नहीं होगा। हाँ दोस्तों, एडमिट कार्ड उस एडमिट कार्ड उसी कैंडिडेट का आएगा जो एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस फिल करेगा और उसे सबमिट करेगा, तभी जाके आपका जो है एडमिट कार्ड का जो लिंक है वो एक्टिवेट होगा। कब आपका एडमिट कार्ड आने वाला है ये मैं आपको बता देता हूँ और कहाँ से वो डाउनलोड होगा। तो ये जो विंडो आप देख रहे हैं, आपको यहाँ पर आना है। ये कैंडिडेट आईडी है, हम यहाँ कैंडिडेट आईडी फिल कर देते हैं। फिर आपको पासवर्ड जो है एंटर करना है, फिर आपको जो कैप्चरा है वो एंटर करना है।
तो जैसे ही आप अपनी सारी डिटेल ये फिल कर दोगे, और हाँ मैं आपको दोबारा फिर बताना चाहूँगा, यदि आपने एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस फिल नहीं की है तो आप अभी उसे फिल कर दीजिए। कैसे वो फिल करनी है ये वीडियो मैं आपको बना के बता चुका हूँ। हाँ दोस्तों, वीडियो के थ्रू मैं आपको बता चुका हूँ कि, कि कैसे आपको जो है एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस जो है फिल करनी है। यदि अब भी आपको कुछ डाउट है, आपकी कुछ क्वेरी है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड, जब आप एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस फिल कर दोगे तो उसके बाद आपको जो है सारी की सारी डिटेल यहाँ फिल कर देनी है, फिर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करोगे तो लॉगिन करते ही आपका, आपकी जो प्रोफाइल है वो आपके सामने शो हो जाएगी। तो एडमिट कार्ड आपको कहाँ से होगा ये मैं आपको बता देता हूँ। तो आप जो ये लेफ़्ट साइड में देख रहे हैं, लेफ़्ट साइड में देख रहे हैं, तो यहाँ आपका एडमिट कार्ड का जो लिंक है वो एक्टिवेट होगा। हाँ दोस्तों, वो उसी कैंडिडेट का होगा, उसी कैंडिडेट की प्रोफाइल में एक्टिव होगा जिस कैंडिडेट ने एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस जो है फिल कर दी है। और कब तक ये लिंक एक्टिवेट होगा तो ये मैं आपको बता देता हूँ, जिसका आप इंतज़ार बेसब्री से कर रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड, AIIMS के द्वारा ये साफ साफ बताया गया है, your examination state and city for the CRE AIIMS is Bathinda Punjab. यानी इस कैंडिडेट का जो एग्ज़ाम सेंटर आया है, यानी मेरा जो एग्ज़ाम सेंटर आया है वो बठिंडा पंजाब में आया है। तो admit card can be download only after exercise and saving of choice for all the post. तो देखिए फ्रेंड, इसमें साफ साफ कहा गया है कि जब आप एक्सरसाइजिंग चॉइस को सेव कर दोगे प्रेफरेंस को फिल करके, तो उसके बाद ही आप जो है डाउनलोड, यानी आप आगे आप देख सकते हैं downloading of admit card will start for such candidates only after तेरह दिसंबर 2023 इवनिंग। इसका मतलब ये है दोस्तों कि आज की डेट में शाम यानी कि रात तक जो है आपका एडमिट कार्ड जो है वो आ जाएगा, ऐसा AIIMS का कहना है। और जहाँ तक मुझे जानकारी मिली है तो मेरे अकॉर्डिंग जो है आपका एडमिट कार्ड जो है रात के 10 बजे तक आ, आ सकता है। यदि रात के 10 बजे तक आपका एडमिट कार्ड नहीं आता है तो आपका जो एडमिट कार्ड की पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादातर कल की है। हाँ दोस्तों, कल तक आपका एडमिट कार्ड है, यानी सभी कैंडिडेट का एडमिट कार्ड है वो आ जाएगा, लेकिन एडमिट कार्ड उसी कैंडिडेट का आएगा जो एक्सरसाइजिंग चॉइस प्रेफरेंस को फिल करेगा। और क्या है एक्सरसाइजिंग सेविंग चॉइस प्रेफरेंस, इसके बारे में मैं प्रीवियस वीडियो में आप सभी को बता चुका हूँ। I hope आप समझ सके होंगे। तो अभी आपकी इससे रिलेटेड कुछ क्वेरी है, कमेंट है, तो आप कमेंट करके बता दीजिएगा।
आपके कमेंट का जवाब जो है समय रहते हमारी कोशिश रहती है कि हर कैंडिडेट का कमेंट का जवाब जो है समय रहते दिया जाए, बशर्ते आपका कमेंट जो है अच्छा हो। तो ये थी कुछ डिटेल एडमिट कार्ड से रिलेटेड। तो कैसी लगी आपको अपडेट? और मैं आपको एक, एक, एक और चीज़ दिखाना चाहूँगा। तो देखिए फ्रेंड, जो आपका एडमिट कार्ड का जो आइकन है वो कुछ इस तरह से शो होगा जी जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। और जब आपका एडमिट कार्ड का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा तो उसी टाइम आपको अपडेट कर दिया जाएगा। तो इसलिए आपको बार बार बोला जाता है कि आप अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली कोई भी न्यू अपडेट, बिग अपडेट आपसे मिस ना हो और आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो ये थी कुछ बिग अपडेट एडमिट कार्ड से रिलेटेड। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन समझ आ गई होगी। और अभी अभी भी आपकी कुछ क्वेरी है, कुछ आपको जानना है तो कमेंट आप कर दीजिएगा। तो ये थी अपडेट, कैसी लगी आपको अपडेट कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी बिग अपडेट के साथ, न्यू अपडेट के साथ। और जब भी एडमिट कार्ड का लिंक एक्टिवेट होता है तो उसी टाइम आपको एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड करके दिखाया जाएगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है, क्या इसका प्रोसेस है। तो सारी की सारी डिटेल आपको समय रहते दी जाएगी और दी जाती है। तो इसलिए आपको बार बार बोला जाता है कि आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली कोई भी न्यू अपडेट, बिग अपडेट आपसे मिस ना हो और आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।